किस पार्टी के नेता हैं आप? ना पार्टी का नाम तो पढ़ लूं मैं। आप जाति गणना चाहते हैं कि नहीं चाहते हैं?
भारतीय समाज पार्टी।
नहीं, जाति गणना चाहते हैं कि नहीं?
हम जातिवार जनगणना चाहते हैं, लेकिन आपने उधर से भगा दिया हमको अपने साथ से।
लेकिन ये बताइए, क्या आप जाति जनगणना चाहते हैं?
सौ परसेंट चाहते हैं।
यूपी विधानसभा में समाजवादी पार्टी ने गुरुवार को जोर शोर से जातीय जनगणना का मामला उठाया। पहले सपा सदस्य ने जातीय जनगणना मामला उठाया और जमकर हंगामा हुआ। विधानसभा भी कुछ देर के लिए स्थगित करनी पड़ी। इसके बाद राज्यपाल के अभिभाषण पर बोलने के लिए खड़े हुए समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष akhilesh yadav ने जातीय जनगणना का मामला उठाया। इस दौरान टोकाटोकी को लेकर सुभाषपा प्रमुख op Rajbhar से भी नोकझोंक हो गई। अखिलेश ने इस पर सुभाषपा प्रमुख से यह भी पूछ लिया कि आप जातीय जनगणना के पक्ष में हैं या इसके खिलाफ हैं। rajbhar ने इसका जवाब भी दिया। साथ ही यह कहना नहीं भूले कि हम तो आपके साथ ही थे, आपने अलग कर दिया तो क्या करें। इस दौरान योगी सरकार के मंत्री संजय निषाद की ओर भी इशारा करके akhilesh yadav ने अपने समर्थकों को गिनाने की कोशिश की तो उन्होंने भी जवाब देना शुरू कर दिया, लेकिन स्पीकर ने उन्हें बैठने को कह दिया। स्पीकर ने संजय निषाद से कहा कि कहाँ इनके चक्कर में फंस रहे हैं। इसके बाद संजय निषाद बैठ गए। akhilesh yadav ने अभिभाषण पर चर्चा की शुरुआत करते हुए कहा कि आखिर सरकार क्यों नहीं जातीय जनगणना कराना चाहती है। अखिलेश ने कहा कि सरकार सबका साथ सबका विकास का नारा देती है, जातीय जनगणना के बिना कैसे यह नारा पूरा हो सकता है? जब पता ही नहीं चलेगा कि किसकी कितनी संख्या है तो उसका विकास कैसे हो सकता है। इस पर अखिलेश को टोकते हुए सुभाषपा प्रमुख op Rajbhar ने पूछ दिया कि अपनी सरकार थी तो क्यों नहीं जातीय जनगणना कराई। op Rajbhar के टोकते ही अखिलेश का पारा चढ़ गया। पहले से उनसे पूछ लिया कि आप किस पार्टी के हैं, इसके बाद पूछा आप किधर हैं, आप जातीय गणना के पक्ष में हैं या विरोध में हैं। इस पर op Rajbhar ने साफ किया कि वह जातीय गणना के पक्ष में है। इसके साथ ही यह भी जोड़ा कि हम आपके साथ ही थे, आपने ही अलग कर दिया तो हम क्या करें। rajbhar के जातीय गणना के पक्ष में होने के बाद कहने के बाद अखिलेश ने कहा कि भाजपा की सहयोगी भी कई पार्टियां जातीय गणना कराना चाहती है। अखिलेश का इशारा निषाद पार्टी के अध्यक्ष और मंत्री संजय निषाद की तरफ था। अपनी तरफ अखिलेश को मुखातिब देखकर संजय निषाद से भी रहा नहीं गया और उन्होंने जवाब देने की कोशिश की। हालांकि इससे पहले वह कुछ ज्यादा बोल पाते स्पीकर ने उन्हें रोक दिया और कहा कि अभी अखिलेश जी को ही बोलने दिया जाए। अखिलेश ने कहा कि आप हम जानते हैं कि जातीय गणना चाहते हैं और 100% चाहते हैं। अखिलेश ने कहा कि उनके दिल पर क्या गुजर रही है वो जानते हैं। हम दोनों इंजीनियर हैं और एक इंजीनियर दूसरे इंजीनियर को बढ़िया से समझते हैं। अखिलेश ने कहा कि अपना दल भी यही चाहता है, वह भी जातीय गणना चाहता है। हालांकि उसकी तरफ से कोई जवाब तो नहीं आया, लेकिन अपना दल के विधायक और मंत्री आशीष पटेल का नाम जरूर akhilesh yadav ने लिया।